गुद मॉर्निंग फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं एक रस्मालाई फ्लेवर का केक तो कोटिंग कर रहे हैं क्योंकि लेरिंग हमने पहले ही कर ली थी तो अब इसकी हम कोटिंग कर रहे हैं और कोटिंग को थोड़ा आराम से करना चाहिए क्योंकि अगर जो बेस इधर फिर वह घटा है किरीम जादा लग जाती है तो कस्तुम्र कमप्लेंड करता है। इसलिए कोटिंग बराबर करनी चाहिए एक दम आराम से करें और बराबर से केक काटें और इस क्रेफर हो या आपके पास जो भी चीज हो या तो आप पति से इसने अएक्दम बना सकते हैं और चितना बनेगा फिर डिजाइन कोई भी कर दीजीए इसके बाद इसको मैं डिजाइन linear aux से जो भी उत करना चाहें जो डिजाइन को बनानी हो उस तरह आप इसको यूज कर सकते हैं तो मैंने कि बेसकली जो हमारा मोटाल अनोजिल होता है हमने इसी का इस्तेमाल किया है और इस रस्मलाइक को हमने कम्प्लीट कर दिया है और इसके बाद आप समस्साइड से डालेंगे पिस्ता के हमारा कम्प्लीट